तो ऑर्डर एंड डिग्री के जितने भी कंसेप्ट्स आपने अभी तक पढ़े हैं, उन पर बेस्ड एक क्वेश्चन है। इसमें हमें एक डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन है और हमें इस डिफरेंशियल इक्वेशन की ऑर्डर एंड डिग्री फाइंड करनी है। तो चलिए अब आप इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। So please pause the video here and take three minutes to solve this question. I hope आप सभी ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए अब हम इसका सॉल्यूशन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम यह देख सकते हैं कि जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वह सिंप्लीफाइड फॉर्म में नहीं है, तो हम इसे सबसे पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो हम इस डिफरेंशियल इक्वेशन को कुछ इस तरह भी लिख सकते हैं। हम इस इक्वेशन में क्लियरली देख सकते हैं कि इस इक्वेशन के दोनों ही साइड जो पावर है वह एक इंटीजर नहीं है। तो हम सबसे पहले इसे इंटीजर बनाने की कोशिश करते हैं। दोनों साइड को पावर टेन से रेज कर दें तो यह इक्वेशन हमारी कुछ इस तरह की हो जाएगी। अब हम देख सकते हैं कि इस इक्वेशन के दोनों ही साइड जो पावर है वह एक इंटीजर है। इसका मतलब अब हम इसके ऑर्डर एंड डिग्री आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो जो इसमें हाईएस्ट डेरिवेटिव है वह थ्री है, इसका मतलब इसका ऑर्डर हो जाएगा थ्री एंड जो हाईएस्ट ऑर्डर की हाईएस्ट पावर है वह है फाइव, इसलिए इसकी डिग्री हो जाएगी फाइव।